तेटी आप में शामिल होंगे बड़े आईयोजन होते हैं बड़े कलए कम होते हम लोगों को निमंत्रणी नहीं मिलता तो अपने आप क्या मांगे हम निमंत्रणी हुस्ते हुआ है उन्हें निमंत्रण भी दिया गया कि इसमें वें समली तो उनके ना केवल बड़े नेता बलके छोटे कार्य करता जो जुमीन में जिलों में हैं उनसे भी अन्रोध किया गया है कि वो भी कौह पर आएं और राउल जी की आतरा में सब्दी तो 2024 के लोग सभा चुनाव का बिगुल बच चुका है और तमाम पाटियां इस चुनाव के मैदान में जोर शोर से उतरने को तयार हैं ऐसे में कॉंग्रेस भी अपनी जड़े मजबूत करने और जनता के बीच अपनी पकड़ बनाने में जुटी हुई है कॉंग्रेस की भारत जोडो न्याय यात्रा लगातार जारी है और जल्द ही ये यात्रा यूपी की तरफ रुख करने वाली है ऐसे में इंडिया अलायंस के घटक दलों को भी इस यात्रा में शामिल होने का न्योताद दिया गया है लेकिन सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने मीडिया के सामने न्योता मिलने की बात से इंकार कर दिया है वहीं कॉंग्रिस नेताओं का कहना है कि सिर्फ इंडिया अलायंस ही नहीं बलकि तमाम छोटी पार्टियों और उनके कारेकर्ताओं को भी यात्रा में शामिल होने का न्योताद दिया गया है ऐसे में एक बार फिर अब ये दिखाई दे रहा है कि इंडिया अलायंस में सब कुछ all is well नहीं है आज अखिलेश यादव पत्रकारों से बात चीत कर रहे थे इसी क्रम में एक पत्रकार ने उनसे पूछा कि क्या अखिलेश यादव कॉंग्रिस की भारत जोडों न्याय यात्रा में शामिल होंगे तो सुनिए अखिलेश यादव ने इस पर क्या कुछ कहा वहीं इस मामले को लेकर जब हमने कॉंग्रस के वरिष्ट नेता पी यल पूनिया से बात की तो उनका इस मामले को लेकर जो कुछ कहना था वो जानिये सर क्या और जो दल है आपके चाहिए वह लाइन से और दल क्या उनको इन्विटेशन इस यात्रा के लिए मिला है किस तरीके से आप और दलों से कॉडिनेट कर रहे हैं यह अभी समय है इस सुवारे में सब पूरी चर्चा करके करेंगे और यह सपस्ट है यह पूरी यात्रा हमारे जो सेहो की दल है गटबंदन जो समधित से सुवार है उन्हें निवंदन भी दिया गया है कि इसमें समली थो उनके ना केवल बड़े नेता बलके छोटे कार करता जो जुमीन में जिलों में हैं उनसे भी अन्रोध किया गया है कि वो भी वहां पर आएं और राहुल ज सपा के बीच क्या कुछ चल रहा है इस पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं वहीं ऐसा पहली बार नहीं है कि दोनों दलों के बीच तालमेल की कमी दिख रही हो समाजवादी पार्टी ने जब बीते दिनों अपनी उमीदवारों की पहली सूची जारी की थी तब भी खुश दिखी थी सीट शेरिंग के मामले पर भी दोनों ही पार्टियां आमने सामने दिख रही हैं ऐसे में अब देखना दिल्चस्प होगा कि इस खीचा तान का आगामी चुनावों पर क्या असर पड़ता है लखनव से आशी श्रीवास्तव की रिपोर्ट यूपी तक